नवस्कार दर्श्रक बीदर आती थी मा फरी एक वार आती थी थिए लेओ कारेक्रम के जे कारेक्रम मा विशिष्ट व्यक्तितों साथ आपनी मुलाकात करावें छे अन्य वातों करिये शेतरंग आज एक कोईपन जातनी एमनी पहचान वगर कोईपन जातना विशेशनों लगावाया वगर सीधाज इंटोड्यूस करूचु आज ना आती थी इस्माइल दरबार ने इस्माइल जी आपका स्वागे देगा रेक्रमेर तैंक्यू दिवाम साथ पहले तो मैं पूछना चाहूँगा कि पापा की और से संगीत की विरासत इस्माइल जी की सक्सेस में इसको विरासत कहा जाए या अपनी महनत मेरे खेल से विरासत है अगर विरासत नहीं होती तो महनत तो रोट पे खड़ा खुदने वाला हम सबसे जादा करता है है ना तो यह विरासत है हमारे भुजगों की दुआएं और जो श्ट्रगल जिन्दगी में उन लोगों ने किया था यह उनको जो नहीं मिला बदले में मुझे उपर वाले ने मुझे दिया तो यह विरासत ही है बेसिकली ने तो मेहनत तो लोग बहुत ज़्यादा करते है बचपन में पापा अच्छा सेक्सोफोन बजा लेते थे जी सेक्सोफोन का एक मतलब पेशन था उनका मतलब जैसे सेक्सोफोन लगाया हाथ में पकड़ा और उंगलिया ऐसे मकमली घूमती थी उनके उपर कि मेहनत ना करे तो भी एक अच्छा सा सूर निकल जाता था और लोगों को करनप्रिय लगता था उस वक्त इसमाइल जी क्या करते थे जब पिता जी रियास करते थे मैं बच्पन की बात कर रहा हूँ देखें, जब बच्पन में पिताजी रियास करते थे तो इसमाइल दरवार का वजूदी नहीं था इस दुनिया में, तो उन्होंने मुझसे जो जो उनके किस्से थे, जब मैं बड़ा हो गया, जब मैं वाइलेंट सीखने लगा, तो उन्होंने अपने रियास के तरीके मुझ हासिल करना है, तो तुमको सबसे पहले ये सारे खेल कुछ छोड़ने होंगे, कि मैंने अपना बच्पन नहीं जिया, ये उन्होंने कहा, मेरे सारे दोस्त बोले खेलते रहते थे और मैं रियास करते रहता था, और वही वज़ा थी जिसकी वज़ा से जब भी मैं, जो आपन अज़ भी ऐसा हुआ कि ये नोट एंजोड़ी और चाल्डूट मेरा एकदम उल्टा हुआ, मैंने अपने बच्पन को पेट भर के जिया, और मुझे रोज ये ही किस्सा सुनाते रहते थे, ये मत करिये, ये ही ताइम है, मैनत करने का, सिखने का, लेकिन उस वक्त आप अप अजय कर रहे थे अपना चाल्डूट मैंने हर चीज को एंजय किया है लाइक में, जाहे वो मतलब जैसे क्रिकेट का बहुत शौकिन था, फिर पतंगे बहुत उडाता था, गिली रंडे बहुत केलता था, और मतलब जितनी भी गेम्स उस वक्त होते थे, मैं सुबा से साम त और उसके बाद यह हमारी मा ने अपना दिमाग लगाया कि यह तो पूरा दिन खेलते रहता है, इसको आप बंबई लेके जाओ, हमारे वालिद साब से का, और हमारे वालिद साब ने का देखो वैसे भी मेरे रहने की जगा नहीं है, मैं इसको ले आके कहा रखूंगा, बोल तो बड़ा ऐसे लग रहा था कि बड़ी हरी हरी सूज रही थी, हमारे पिताजी ने बोला चल मैं तुझे ले आता हूँ क्योंकि मैं बड़ा बड़ा स्मार्ट था, अभी भी है, अभी भी है, उनको लगा कि छोड़ के आएगा नहीं सूरत को, क्योंकि सुभा से साम तक का यह अज़र को बड़ा था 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 ना, वो शड़ चोड़ के क्यों जाओंगा नहीं तो उन्होंने मुझसे कहा कि देखो, तू ही रहो बनना चाहते हो क्या, अच्छा यह भी कोशिश की थी? नहीं, उन्होंने मुझसे सबसे पहले बोला यही कि मैं तुमको बनाने के लिए बंबे ले जाना चाहता हूँ. ओके, ओके, दासे में लिया, अगर वो मुझे खेते हैं, अगर ऐसे कहते हैं तो मैं शायद जिन्दगी में हिलता भी नहीं उदर से, अब हीरो का तो क्रेज, यूनो, हम लोग सबको बच्पन से ही है, जब भी हम फिरिम देखते हैं तो हम अ तो थोड़ा एसाब किताब लगा लिजे क्योंकि अब साड़े छे पड़ा हुआ आदमी क्या हिसाब किताब करेगा, है ना? तो थेरा साल का था तब यह सारे किस्से हो ए और कहानी फिर आगे बड़ी, फिर यहां लाके मुझे वाइलेंट सिखाया तो मैंने का तो शूटि यहां से ही शुरू होगा सब और यहां से ही तुमको सब मिलेगा, कौन गुरू थे वाइलीन के मेरे राम प्रशा शर्मा जो लक्षमी कांद प्यारे लाल जी के फादर ते है, तो बस वहां गया तो वहां पर सब मनोच कुमार के बेटे भी सिखने आते थे, रीना रोई की बेहन बरखा, वो भी सिखने आती थी, तो मुझे लगा हा यार, यह जगात एक्कम सॉलिड है, यहां से काम हो जाएगा अपना, तो यह सिखना शुरू किया, फिर हर साल में उनको एक सवाल करता था, कि यार अभी तो एक साल हो गया, वो हीरो बनने हाला किस्सा का पूरा हो बेहनत करो तो हो जाएगा, ऐसे करते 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 करते, बारा साल निकले गया, और फिर म्यूजिक डिरेक्टर बन गया, तब उन्होंने कहा कि बेटा अभी तुम हीरो बने जा, यहां यहां रोकूंगा, हीरो बनने वाला जो पहला मकाम था, जब आपने क्रोस किया, उसकी ब क्या खोवायू सुख, शुक्रवारे रात्रे 39 कल्ला के लोकमंच, सांजे 8 कल्ला के विरमबत फरियकोर सौगेच्छा अपनू कारे करा मती थी मा, 12 साल की महनत, 13 साल की उम्र में बंबई में प्रवेश किया, वायोलिन, अपने आपको रगट डाला, एक अंदर से ख्वाईश थी कि कुछ मुझे अपना नाम करना है, और उसके बाद 12 साल तक महनत, उस महनत मे मैं कभी भी ऐसी सोच आई थी कि यार ये छोड़ दे, सोच नहीं है इदी, आप यकीन मानिये, मैं 12 साल में कम से कम बारा बार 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 बंबई छोड़ के सूरत भाग के आया था, बड़ इसका पूरा क्रेडिट में अपने माबाप को देता हूं, जब मैं भाग कर आ अपने दुपर को एक बज़े खाना कड़ी किछडी सामने आ जाती थी, चटनी वित पापड़, आप समझे नहीं ये आयाशी वाली जिंदगी थी, और जो चाहे हो आपको जो खाने का मने वो सब मिल रहा था, अब बंबे में इस सारा बंद हो गया था, जो भी आपको खान अब में बच्पन जे खाने का बड़ा शौकी है, लेकिन ऐसा भी बहुत बार हुआ कि मेरी सबसे पसंद वली चीज थी कड़ी किछडी, आप यकीन ही मनेंगे, देवंग साब, सच कह रहा हूँ आपको, मेरे घर में कड़ी किछडी बंनी बंद हो गई थी, तो मेरे घर में क्या कर रहा होगा, कड़ी किछडी के पीछे तो पागल था, और अभी जब भी उसके अबबा खत लिखते तो वह भास एक ही बात बोलते रहते हैं, यह कड़ी किछडी मांगते रहता है, मैं इसको कहां से लागे दू, आप संज़ें कि नहीं, लेकिन, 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 इस आप इस भारा साल की स्टरगल में, कहा जाता है कě, इसमाईल जी गुषते भी बहुत हो जाता है, अपना अपना नेचर, कभी अपको लगा कि वो हर्डल बना है फे ग्रोध में, हाँ, देखे, क्रोध जो होता है वो नुकसान तो पहुंचाता है, पर जो क्रोध है वो नीचर में है, ऐसा निए कि मैं बंबय आने के बाद था, मैं बच्पन से ही बहुत गुस्से वाला था, जो हमारी मां से मैं जब कोई चीज मांगता था, और उन मुझे नहीं मिलती थी तो मैं पूरा उथल-फथल कर देता था, मतलब इस तरह का गुस्सा था मेरा, बहुत जिदी, तो वो सारी चीजे मेरे अंदर है, आज भी मतलब कोई चीज में जो चाहता हूं मुझे नहीं मिलती है, मुझे अंदर से बहुत गुस्सा आता है, पर अभी थोड़ा समझदार दर्बार के जहन में, ये गुस्से नाम वाली चीज नहीं होती, तो बहुत कुछ फर्क बढ़ता है, देखे मैं तो एक दूसरा इसका पॉजिटिव पहलू ये सोचता हूं कि अगर गुस्सा नहीं होता तो इसमाईल दर्बार ही नहीं बनता, ये गुस्से नहीं उसको बन प्राक्टिस की जरूवत है तो अभी थोड़ा टाइम तुम प्राक्टिस करोगा जबके मेरे से कमजोर बजाने वाले और थे बट उन्होंने क्या सोच के कहा था ये उनको पता है उन्होंने गलत नहीं सोचा था बट मैं उस चीज को बहुत दिल पे लिया एक सिंपल सी बा के ओके आज के बाद मैं तुम्हारे पास काम मंगने कभी नहीं आँगा एक ठान लिया था कि ये ये करना ही है मुझे तुम्हारे बराबरी का काम करूंगा नाओ नाओ यहां बात आती है आपने बोला कि एक ठान लिया कि आज के बाद मैं आपकी बराबरी का एक म्यूजिक डारेक्टर बनके ही पेश आओंगा इसमाईल जी को सही रेकरगनाईजेशन इस इंडस्ट्री में कौन से मौके ने कौन से वाक्ये ने दिया देखे मैं एक कृष्णामूर्ती प्रोडक्शन ने तो सबसे पहला मैंने अटेक किया लक्ष्मी कान प्यारायल के प्रूडूसर पर और मुझे इतना नौलेज नहीं था तू बी वेरी फ्रेंक्ट मुझे लगता था कि एक फिल्म में छे साथ गाने होते उतले बना लो तो काम हो गया तो यह बात मुझे इतनी ही पता थी ज्यादा गहराई भी नहीं पता थी तो तब की बात बता रहा हूँ तो मैंने कृष्णामूर्ती के साथ प्यासा सावन उनकी बहुत बड़ी हीट और प्यासा सावन थी वो तो मुझे आइडिया नहीं बट उनकी एक फिल्म बहुत बड़ी हिट वी ती जिसका म्यूजिक लक्ष्मी कान प्यारलान ने बहुत जबरदस किया था तो मैं उनसे मिला रवी रवी कृष्णामूर्ती से और उनने जीन्स मुझे अभी तक कपड अभी साब मैं आपको मेरा म्यूजिक सिटिंग सुनाना चाहता हूं क्योंकि आपके साथ मुझे काम करना है जिए मुझे डर्टर तो मुझे ऐसे देखने लगे यार यह पागल हो यह यह हुलिया और यह इतने लेजर्ड लोग के साथ काम कर रहा है तो एक रस्ते में लॉं साथ गाने में उन्होंने चार गाने पसंद किये और तीन गाने में कुछ बोला नहीं उन्होंने बोले और है मैंने कर एक पिच्चर में तो साथ ही गाने होते तो बहुँ जूर से असे हो तो बड़ा कॉंपिटेंट बड़ा सॉलिड है तो को कैसे मानूं कि यह साथ गाने म इस मकाम पर पहुचने के बाद भी एक सिच्वेशन पर कम से कम 15 गाने सुना देते हैं तो तुम कुंसी दुनिया में हो तब मुझे पहली बार पता चला बट फिर भी मैं जिद्धी था मैंने का मैं पंद्रा गाने भी नी बनाऊंगा मैं बनाऊंगा एक या तो दो तुमको पसंद करना है तो करो और यही किया आज तक मैंने जितनी successful गाने हैं ना मैंने एक या दो इसके बाद तीसरे के बारे में जब भी बात हुई है उसको इना बोल दिया सीधा तो यह पागल बने मतलब production करूँगा तो perfection के साथ ही करूँगा अपने confidence से काम करता हूँ और वो पहला break पहला गाना पहला गाना जो recognize हुआ वो कौन सा था वो सबसे पहला गाना था हम दिल दे चुके सनम जो संजे बनसाली ने उसको समझा उसको परखा और मैंने उसको संजे को यह बोलके सुनाया कि आपनी से गाने सुन लिया तब तक थो मैं काफी polish हो चुगा था संजे तक पॉंचने तक तो आने संजे को से टिंग सुनाया थो संजे ने मुझसे कहा कि और पोचिस सुनाना चाहते हो एक गाना है जो मेरी पसंद का है जो लोग ज़्यादा रियक भी करते है बट मेरी पसंद का है तो मैंने सुना है वो था हम दिल दे चुके सानम टाइटल सॉंग संजे ने बुला एक बार और सुना है बोले एक बार और सुना है बोले एक बार सुना है यही प्यार से तारीफ किया जितनी प्यार से लूँस गाने की वैल्यो समस्ता था तब मुझे लगा कि यार मुझे इस आदमीं के साथ काम करना चाहिए इसकी आत्मा और मेरी आत्मा मैच कर रही है देखो यह signal समझने भूर हुद है यह यह tuning होना चाहिए बात आज दिल खोलके बताए कि हम दिल दे चुके सनम का टाइटल सॉंग कोई भी एक आर्टिस्ट होता है जो अपर तर्ज बनाता है एक imagination करता है एक situation की imagination करता है उसका thought उसे at a time तो आता नहीं है कही एक back of the mind कुछ पढ़ी हुई story जो उस तर्ज के लिए उसे inspire करती है हम दिल दे चुके सनम का वो जो गाना था, कहां से लिए थे, कब आया था ये थोड़? नहीं, देखें, क्या होता है, कि जिसे एक और जिद वाला किस्सा, इसी बात को लेके, कि मेरे एक दोस्त ने ये बोला था, कि ये तो वाइलेन बजाता है, और सबसे पहले अगर आपको म्यूजिक डाटर बनना है, तो ये परमपरा चली आ रही थी, कि आपको कम से कम हार्मुनियम बजाना आना चाहिए, तो वेरे एक दोस्त था, जिसने मतलब हसी मजाग में मुझसे ये कह दिया था, अबे, साले, तेरे को हार्मुनियम तो बजाना आता नहीं, लल्लू मुजड़ाटर क्या खाग बनेगा, तो वे बोला, हुए, किस से बात कर रहा है, बिना हार्मुनियम के तेरे को मुजड़ाटर बनके नहीं दिखाया ना, तो तू भी इधर है, मैं भी इधर हूँ, ओ, चैलंज वाला बाई, आप एक दीन है, हार्मुनियम मेरे घर में पड़ा हुआ था, तो मैं मेरी लाइफ में गाने तो बद बना है, सब एसे ही बना है, हवा में, बट ये काइटल सुम जो हम दिल दे चुके सर्नमे, हार्मुनियम पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा के, शल मैं सीखना तो नहीं चाता हूँ, बट वाईलिन सीखा है तो मेरे कान में सूर है, बट चलो थोड़ा हाथ रखता हूँ, आर्मुनियम पड़ा हुआ देखता हूँ, गाना बनता है के नहीं, और ये, मैंने हाथ रखा और ये गाने ने जनम लिया, हम दिल दे चुके सर् सही माईने में आपने बताया कि मेरी और संजे लिला बनसाली की आत्मा एक थी, उस पर बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद, दर्शक मेरो समय दो जे विरामना अंतीन तबकानी बातो, इसमाईल दरबार साथे नी, ब्रेक पचिए जागो ग्राहक जागो, जुओ गुरुवारे रातरे, दस कल्लाके जनतानो अवाज, जुओ दर्रोज बपोरे, बैत तरिस कल्लाके विरामबाद फरी एक और सौगर शापनू कारे करम अती थी माँ आपने ब्रेक से पहले का कि संजे लिला बंसाली और इसमेल दरबार की आत्मा एक थी वो उस वक्त आपको महसूस हुआ जब उन्होंने का कि यार बहुती बढ़िया तर्ज है हम दिल दे चुके सनम का टाइटल सौंग क्या कनफेस करना चाहेंगे कि संजे लिला बंसाली अगर इसमेल दरबार की लाइब से निकाल दे बहुत बड़ा वैक्यूम बन जाएगा और ओ दिखता भी है शायद आज देखे मैं आप आप जो बोर रहे हो ना आपने कहा ना दिल खोल के बोलिए है ना और मैंने हमेशा जिंदेगी में दिल खोल के ही बात किये कभी परवा नहीं की कि उससे मुझे क्या फाइदा होगा और इससे मुझे क्या लुकसान होगा। आप इनट्र fact मैंने Sanjay Benzali को इस बार बोला भी कि जब quarters करता करने का मन करे ना तो मेरे सथ काम कर लेना है आप को क्या लगता है कि आपको क्या लगता है कि तो मैं बहुता आप हिस्ट्री उठा लो आपकी, आपने जितना भी काम के ऐसा फ्लॉप है, इस्माइल दर्बार ने आपके सब दो काम किये जिसमें हिस्ट्री क्रियेट किये, और मुझे भी आपकी जुरुवत है, ऐसा नहीं है, ये ये ब्लेंट आपने है, हया, कि ना आप मेरे बगएर कुछ कर सकते हो, मैं आपके बगएर कुछ कर सकता हूँ, स्ट्री क्रियेट नहीं कर सकते हैं, हम तोनों एक दूश्रे के बगएर, मैं भी नहीं कर सकता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं उसके बगएर कर लूँगा, ऐसा भी नहीं है, बड़ ये ओपन बात, लेकिन य कि यह जैसे कि संजे लिला बंचाली के बिना इसमेल दरबार कुछ करी नहीं सकते है पर संजे भी तो कुछ नहीं कर सकता है फिर भी फिर भी क्या बाकी लोगों को पसंद नहीं आती है इसमेल दरबार की लोग चाहते है कि मैं उनकी चमचागिरी करूं वो जैसे कह मैं वैसे क तो मैं चम्चा गिरी करके काम नहीं करना चाहता हूं। और दूसरी बात जो उनका जो म्यूजिक का टेस्ट है। एक सिंपल सी बात है कि मेरी चार पांच भी पिली हु मैं म्यूजिक में तो मेरे रग रगो में म्यूजिक है। और अब एक ऐसा आदमी मेरे सामने बैटा है जिसके बाप दादा है कि तो छोड़ो कहीं पूर्खों से म्यूजिक उसके अंदर कहीं से कहीं तक नहीं है। और वो बोलेगा कि इसको ऐसे कर दो वैसे कर दो। तो आप बोलो ये बरदाश के बार है के नहीं बार है। तो हर एक काम होता है। ये इंडर्स्ट्री में यहां से सिधा सवाल में डाइवर्ट करता हूँ। इस इंडर्स्ट्री में इंडर्स्ट्री की समझदारी के बीना वाले लोग बहुत ज्यादा है। ज्यादा तादाद हो गई ऐसा लगता है पैसे लेकर आ जाते हैं बहुत ज्यादा उनको क्या लगता है ने कि जिसे देखें मैं आपको बताता हूँ क्रियेशन एक ऐसी चीजे जो उपर वले की देन है जो मैं भी नहीं बोर सकता हूँ कि मैं जो भी बनाऊंगा वो हिट होग कि यह पड़ा लिखा नहीं है मुझे उससे कोई लेना देना नहीं बड़ इसकी आत्मा इससे जो भी सूर निकलते है उसमें पावर है उसने यह विस्वास किया है ना और मेरे जैसे पागल आदमी के साथ काम किया मतलब यह पागलपन संजे बंसाली ने पहले गाने जब र रिकॉर्डिंग शुरू भी नहीं किया था खाली उसने फिल्म दी थी और रिकॉर्डिंग नहीं वा तब मेरे अंदर यह पागलपन था कि आप क्या पिच्चर से निकालो कि मैं आपकी फिल्म छोड़ रहा हूं तो यह पागलपन ऐसा नहीं है कि यह जनम लेके भार आया ह हो है बट कहने का मतलब यह कि इसका क्रेडिट में संजे को देता हूं कि उसमें इतना सब्र था और इतना उसको पता था कि मुझे इस से काम निकल वाना है और कुछ सोचाई नहीं उसमें उसके बाद संजे ने देवदास में मुझे लिया अगें हम दोनों के बहुत जगड मेरा क्या होता था ना कि जो चीज मुझे 100% लगती थी ना आप उसको 90 बोलोगे ना तो मैं आपको बोलूँगा आप गलत हो तो मैंने आपको गलत बोल दिया ना तो आप बरदास्ट नी करोगे तो यहां पर यही प्रॉब्म हो इसमाइल दरबार की खुद की तीन सबसे मजबूत बैठेरें जो भी करता है जो भी देता यह सबसे बड़ाğan थे आज भी आज मैं फिरसे आपको पता है जो मेरा आज का टाइम चलरह है बट मेरा स्ट्रेंद यह कहता है कि मैह ने जो भी नाम किया है यह सिप 5% है अभी 95% बाकी है तो ये मुझे स्ट्रेंथ मिलता है उपर से दूसरा मेरी माबाप कट टू सीधा मेरे माबाप अगर उनकी दुआएं नहीं होती तो ये कभी नहीं होता तीशरा मेरे बुजर्ग जिन्होंने बहुत तकलीफ उटाई मकाम हासिल नहीं होआ तो मुझे ये तीन स्टेंथ है तीन्स ट्रेंथ है आपके तीन विकनेस் कौन सी इसमैle दरबार की जो लगता है कि मुझे इंप्रू करनी चीए मेरी सबसे बड़ी विकनेस्पिया है कि मुझे सामसे अले की बात सुनना चीए मैं अमें सा